हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी। स्वागत है आप सभी का फिर से मेरे चैनल पर। आज हम आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रीडिंग लेकर के आए हैं। ये कलेक्टिव रीडिंग होने वाली फ्रेंड्स, तो प्लीज़ जिनसे भी रेजोनेट हो प्लीज़ वही लीजिएगा, जिनसे रेजोनेट ना हो वो इसे छोड़ सकते हैं। हो सकता है इस रीडिंग का कुछ कुछ पार्ट जो है वो आपसे रेजोनेट हो, ठीक है। तो जो चीज़ें आपसे रेजोनेट होती है वही लीजिए, बाकी छोड़ दीजिएगा, ठीक है। आज हम देखेंगे कि आपकी जो SPIRIT GUIDES हैं, आपके जो ANCESTORS हैं, वो आपको क्या इम्पोर्टेंट मैसेज देना चाहते हैं, आपको क्या बताना चाहते हैं, आपके अंदर क्या एबिलिटीज़ हैं, आप क्या कर सकते हैं, आपके लिए क्या आ रहा है, वो आपसे आपको क्या गाइड करना चाहते हैं, वो आपसे कुछ कहना चाहते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आपकी रीडिंग। आज मैंने जब शफलिंग करी थी तो मुझे यही मैसेज मिला कि मुझे जब मैं रीडिंग करने से पहले मुझे यही मैसेज मिला कि मुझे इसी टॉपिक पर रीडिंग करनी है। और आ, मैंने शफलिंग करी तो कार्ड्स अपने आप ही आने लग गए। तो ये कार्ड्स मुझे पहले से ही निकालने पड़ गए थे, ठीक है। तो कार्ड्स पहले से ही सेट हैं और इसे हम कहते हैं केल्टिक्स क्रॉस स्प्रेड। तो कार्ड्स निकाल चुकी हूँ मैं, तो अब हम रीडिंग स्टार्ट करते हैं, ठीक है। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। मेरे प्यारे SPIRIT GUIDES, मेरे प्यारे ANCESTORS, मेरे व्यूअर्स, भी देख रहे हैं उनके SPIRIT GUIDES, मैं आप सभी को इन्वोक करती हूँ, आप सभी से हाथ जोड़ के प्लीज़ हमें गाइड कीजिए, प्लीज़ हमें मैसेजेस दीजिए। Thank you, thank you, thank you so much. Gratitude, gratitude, gratitude आपको from the bottom of my heart, from the bottom of my soul. Okay, तो फर्स्ट मैसेज जो है आपके लिए, अगर मैं आपकी करंट पोजीशन की बात करूँ तो यहाँ पर जो आपके SPIRIT GUIDES, आपके ANCESTORS जो हैं, जो बता रहे हैं वो है क्लैरोवियंस। आपको यहाँ पर बोला जा रहा है कि अभी जिस भी सिचुएशन में आप हैं, जो भी आपके अराउंड में चल रहा है, जो भी आपकी सिचुएशन है इस वक्त, ठीक है, चाहे वो किसी भी तरीके की हो, आप चीज़ों को सेंस कर पा रहे हो, आप चीज़ों को समझ पा रहे हो डीपली, आपको पता है कि क्या चीज़ें चल रही हैं और आपको कहीं ना कहीं, जिसे कहते हैं ना कि वो सेंस है कि आपके साथ इस सिचुएशन में हो क्या रहा है और आगे क्या होने वाला है और ये चीज़ें, ये सर्कमस्टांसेस आपकी लाइफ में बनाए क्यों जा रहे हैं। लेकिन कुछ होता है ना कि जब हम ऐसे सिचुएशन में होते हैं तो हमारा माइंड बहुत ज़्यादा चलता है और हम इन चीज़ों को इग्नोर करने लग जाते हैं। तो आपके जो ANCESTORS हैं, आपके जो SPIRIT GUIDES हैं, वो आपको बोल रहे हैं कि जो आपका इनर वॉइस है, जो आपका इनर विजन है वो बिल्कुल ट्रू है, उस पर ट्रस्ट रखो, उस पर ट्रस्ट करो, आपको सही दिशा में ले जाया जा रहा है। अगर आपके अराउंड कुछ डिफ़िकल्टीज भी चल रही हैं, आप किसी ऐसी सिचुएशंस में स्टक हैं, आपको समझ में नहीं आ रहा है क्या हो रहा है, लेकिन अंदर से आपको पता है कि जो हो रहा है वो आपके अच्छे के लिए हो रहा है, आप अच्छे स्थिति में ही पहुंचेंगे, आप जहां जा रहे हैं वो बिल्कुल राइट डायरेक्शन है। आपको डिवाइन बोल रहे हैं उस पर ट्रस्ट करो। जहां आपका माइंड बहुत ज़्यादा चलने लग रहा है और आप जहां कंफ्यूज हो रहे हो, किसी सिचुएशन में स्टक हो रहे हो, बहुत ज़्यादा सोच रहे हो, वहां आपका दिमाग चल रहा है, तो डिवाइन बोल रहे हैं उस सिचुएशन से आपको बाहर आना है, ठीक है, और अपने अंदर की जो वॉइस है उससे कनेक्ट होइए। आपको बिल्कुल सही डायरेक्शन में लेकर जाया जा रहा है। आपको बोला जा रहा है अपनी इंट्यूशन पर ट्रस्ट करना सीखिए, ठीक है। आपको यहाँ बोला जा रहा है जितना आप अपनी थर्ड आई को लेकर के, क्योंकि यहाँ पे मुझे मैसेजेस मिल रहे हैं कि कुछ लोग यहाँ पर जो हैं, मेरे कुछ व्यूवर्स जो हैं वो थर्ड आई पर फोकस कर रहे हैं। आप लोग अपनी थर्ड आई को या तो ओपन कर रहे हैं या कुछ ना कुछ है, तो मे बी आप लोगों को विजन्स दिखाई दे रहे हों या खास करके ड्रीम्स कुछ आजकल आपको बहुत अटपटे आ रहे हों, आपके ANCESTORS आ रहे हों, आपको कुछ अजीब तरह के मैसेजेस मिल रहे हो ड्रीम्स के थ्रू, तो आपको बोला जा रहा है उन ड्रीम्स पर ट्रस्ट कीजिए और जो ड्रीम्स में आपको मैसेजेस रिसीव हो रहा है ना, या जितना भी आप उनको उन ड्रीम्स को डिकोड कर पा रहे हो, उन्हें समझ पा रहे हो, उसके थ्रू एक्शंस लेना शुरू कर दीजिए, आपको बोला जा रहा है, क्योंकि डेफिनेटली आप लोग मैसेजेस तो रिसीव कर रहे हैं। अभी कुछ लोगों को चाहे वो विजन्स दिखाई दे रहे हों, चाहे आप लोगों को ड्रीम्स ऐसे आ रहे हों, चाहे सिंक्रोनिसिटीज़ नज़र आ रही हों, मतलब कुछ ना कुछ किसी ना किसी तरीके से आपको मैसेजेस मिल रहे हैं और आपकी इंट्यूशन भी आपको सही डायरेक्शन पर लेकर जा रही है, आपको बोला जा रहा है। बस ज़रूरत है उस पर ट्रस्ट करने की और उसको लेकर के एक्शन लेने की, ठीक है। और नेक्स्ट की अगर हम बात करें तो यहाँ पर टेक्नोलॉजी का कार्ड है जो इसे क्रॉस कर रहा है, क्योंकि यहाँ पे चाल एज अ चैलेंज की बात मैंने यहाँ करी है। तो यहाँ पर बोला जा रहा है आप लोग ना बहुत ज़्यादा हो सकता है टेक्नोलॉजी या फिर गैजेट से बहुत कनेक्टेड हो, तो कुछ आ, लोग यहाँ पर ना अपने टाइम को उस तरीके से यूज़ नहीं कर पा रहे हैं। आपको बोला जा रहा है डेफिनेटली ये टेक्नोलॉजी का ज़माना है, आप उसे यूज़ कीजिए। आपको ये नहीं बोला जा रहा है कि आप इस इस चीज़ से डिस्कनेक्ट हो जाइए। आपके स्पिरिट गाइड, आपके ANCESTORS ये नहीं बोल रहे हैं। आपको बोला जा रहा है कि इस चीज़ को जितना हो सके आप अपने ही आ, काम को लेकर के, अपने ही इंफॉर्मेशन को, अपनी पर्सनल ग्रोथ को लेकर के यूज़ करें, ना कि आ, अपने टाइम को इस सिचुएशन में या टेक्नोलॉजी में ज़्यादा वेस्ट करें, जिस वजह से कि आपको मेडिटेशन का वक्त नहीं मिल रहा है या चीज़ों को समझने का वक्त नहीं मिल रहा है, जिस वजह से कि आप अपने ज़रूरी काम नहीं कर पा रहे हैं। क्योंकि अभी हमने जब लास्ट रीडिंग करी थी, जो हमें गाइडेंस वहाँ पे मिली थी, तो वो यही था कि आपको जो है समय का जो है यूटिलाइज़ करना बहुत ज़रूरी है कि आप समय कहाँ लगा पा रहे हो अपना। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आप अपना समय वेस्ट कर रहे हो, आपको समय नहीं मिल रहा है प्रॉपर वे में मेडिटेट करने का, क्योंकि कुछ लोग जो है डिस्कनेक्ट हैं अपनी मेडिटेशन से, या जो भी आप स्पिरिचुअल अपने रिचुअल्स कर रहे थे या जो कुछ भी आप अपनी प्रैक्टिसेस कर रहे थे उससे थोड़ा सा डिस्कनेक्ट हो, तो डिवाइन आपको यही बोल रहे हैं, आपके ANCESTORS SPIRIT GUIDES आपको यही बोल रहे हैं कि ये सब चीज़ें जो है ना टेक्नोलॉजी की वजह से ज़्यादा हो रही हैं। मे बी आप कंप्यूटर पर, अपने फ़ोन में बहुत ज़्यादा आप टाइम स्पेंड कर रहे हो या इन चीज़ों पे, सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा टाइम स्पेंड कर रहे हो, और ऐसा भी हाईली पॉसिबिलिटीज़ है कि आप फजूल की चीज़ें ज़्यादा देख रहे हैं और काम की चीज़ें कम देख रहे हैं। तो आपको बोला जा रहा है जो आपकी आपकी ग्रोथ करे, आपकी पर्सनल ग्रोथ, आपकी स्पिरिचुअल ग्रोथ करे, उन्हीं चीज़ों को देखें, उसे उस तरीके से यूज़ करें, ना कि उन्हें अपनी मतलब बेसिकली उन्हें अपनी डेवलपमेंट के लिए, पर्सनल डेवलपमेंट के लिए यूज़ करें, ना कि अपने टाइम को वेस्ट करें। ठीक है, न्यू पॉसिबिलिटीज़ को खोजें, नई नई टेक्निक्स को खोजें कि आप किस तरीके से आगे ग्रो कर सकते हैं, या जिस भी चीज़ में आपको मदद चाहिए उस चीज़ के लिए आप टेक्नोलॉजी को यूज़ करें, ताकि वो जितना टाइम आप उसको दे रहे हैं वो यूज़फुल रहे, आपका वेस्ट नहीं जाए। लेकिन अगर आप वैसे ही शॉर्ट्स देख रहे हैं, बिना बात के वीडियोस देख रहे हैं जो यूज़ की नहीं है, तो आपको आपके स्पिरिट गाइड से ही बोल रहे हैं कि ये आपका टाइम वेस्ट कर रहा है। तो ये वक्त नहीं है कि समय को वेस्ट किया जाए, अपने टाइम को वाइजली यूज़ कीजिए और टेक्नोलॉजी को सिर्फ और सिर्फ अपने ग्रोथ के लिए यूज़ करें। ठीक है, अपने लिए पॉसिबल मतलब आपकी लाइफ में जो चीज़ें चल रही हैं उनमें आप कैसे आगे ग्रो कर सकते हैं, उन्हें एक्सप्लोर करने के लिए आप उस टेक्नोलॉजी को यूज़ करें। ठीक है, और यही अगर मैं आपके लिए आपके स्पिरिचुअल इन्फ्लुएंस की बात करूं तो यहाँ पर टेलीपैथी की एनर्जी है। हम्म, telepathy, pure communication. Notice how telepathically receptive you are. Your guard, uh, your guidance is to clear your mind and becoming receptive to the messages of your guidance, uh, sorry, or your guides and angels, as well as to the thoughts of other people. Someone is trying to transmit something important to you. You are also called, uh, on to project telepathic message of love, hope and inspiration to others. Okay. तो यहाँ पर आपको बोला जा रहा है कि अगर आपकी बात की जाए, देखिए यहाँ पर क्योंकि हम बहुत सारे ये कलेक्टिव में मैसेज आ रहा है, तो टेलीपैथिकली हम सभी में ना वो एबिलिटी होती है कि हम एक दूसरे की इंटेंशंस को कहते हैं ना कि अगर हमारे अराउंड में कुछ पी कुछ लोग ऐसे हैं जो हमारे लिए अच्छे नहीं हैं, जिनकी इंटेंशंस हमारे लिए अच्छी नहीं हैं, हम उनकी एनर्जीज़ को सेंस कर लेते हैं और हम उनसे डिस्टेंस मेंटेन कर लेते हैं। और जो लोग हमारे लिए प्योर इंटेंशंस रखते हैं हम उनके साथ कनेक्ट हो जाते हैं। तो ये एक ऊर्जा सब में होती है, लेकिन कुछ लोग इसे यूज़ कर पाते हैं। क्यों? वो यही है कि आपका माइंड कितना क्लियर है, आप कितने पीस में आप रहते हो, कितना आप मेडिटेट करते हो, कितना चीज़ों को ऑब्जर्व करते हो। और ऑब्जर्वेशन कैसे होती है कि जब आप बहुत कम बोलें, कम्युनिकेट कम बोलें, ऑब्जर्व करें चीज़ों को, सेंस करने लग जाएं दूसरों की एनर्जीज़ को, तो आपको पता चल सकता है कि आपके आसपास जो लोग हैं वो आपके लिए कैसे क्या आ, कैसे हैं, हेल्दी हैं या अनहेल्दी पीपल्स हैं आपके लिए, आपके अच्छे में हैं या आपके बुरे में हैं। तो आपको बोला जा रहा है कि आपके थ्रू ना एक आ, मतलब इस तरह का मैसेजेस आपके थ्रू जाना चाहता है। आपके डिवाइन, आपके जो SPIRIT GUIDES हैं वो चाहते हैं कि आपके अंदर ये जो एबिलिटी है आप इससे बहुत ही एक अच्छे वे में यूज़ करें। आप लोगों को ढेर सारा लव भेजें, ढेर सारी इंस्पिरेशन भेजें, उनको मोटिवेट करें। ये होता है ना टेलीपैथिकली मैसेज भेजना, जैसे कि अगर हम यहाँ पर बैठे हैं और अगर हम किसी अपने लव्ड वन की इच्छा करते हैं कि उनका फ़ोन आना चाहिए या फिर क्या वो मुझे याद कर रहे हैं, तो तुरंत से उनका जैसे फ़ोन कॉल आ जाता है तो हम कहते हैं अरे हम तो अभी ही याद कर रहे थे, हमारा अभी ही इंटेंशन था कि आपसे बात करने का मन हो रहा था। तो वो क्या था, वो टेलीपैथिकली आपने वो एक प्यार भरा मैसेज उनकी तरफ भेजा है ना। तो आपको बोला जा रहा है इसी तरह ये एक आपको अपने अंदर ना एबिलिटी को और डेवलप करने की ज़रूरत है कि अपने आसपास के जो लोग हैं ना उनके पास ढेर सारी आप होप भेजिए, टेलीपैथिकली लव भेजिए उनकी तरफ, उनको मोटिवेट कीजिए ताकि वो भी अपनी लाइफ में आगे ग्रो कर पाएँ। क्योंकि आपके थ्रू ना एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट ये जो आ, आ, मैं कहूँगी कि इम्पॉर्टेंट मैसेज है, ये आगे ग्रो करना चाहता है, चीज़ें आगे बढ़ना चाहती हैं स्पिरिचुअली। तो अपनी पावर को सही जगह पर आपको यूज़ करने के लिए बोला जा रहा है। वाओ। हम्म। क्योंकि पहले के टाइम में कहते थे कि जब बच्चे सीखते थे ना, जो टीचर्स प्रीस्ट होते थे ना, वो बच्चों को टेलीपैथिकली ही सारे मैसेजेस देते थे। उन्होंने क्रिस्टल्स को, चीज़ों को ऐसे ही प्रोग्राम किया होता था कि वो थॉट्स के द्वारा चीज़ें जो होती थी प्रोजेक्ट होती थी और बच्चे उनसे सीखते थे। तो आपको भी बोला जा रहा है कि आपके अंदर वो एबिलिटी है और उसे जो है आपको यूज़ करना है। उसके लिए अपने माइंड को जो है क्लियर कीजिए, ठीक है। उसके थ्रू क्या होगा कि आप मैसेजेस सेंड भी कर पाओगे और रिसीव भी कर पाओगे, क्योंकि यहाँ पर ये फॉर श्योर है कि आप लोग मैसेजेस डेफिनेटली रिसीव कर रहे हो। स्पिरिचुअल गिफ्ट्स आपके ओपन हो रहे हैं, बस ज़रूरत है तो थोड़ा सा फोकस होने की, फोकस्ड होने की उस डायरेक्शन में। हम्म। और अगर हम आपके अनकॉन्शियस माइंड की बात करें तो यहाँ पर यूनिकॉर्न है, purity. If you draw this card, the unicorn wish to connect with you. Find time to be quiet, preferably out in nature. Think about them and allow them to touch you with the qualities of dignity, love, beauty and grace. They may offer you healing or reconnect you to your soul essence. Remain open to a message from them today. तो ये सब आपके सबकॉन्शियस माइंड में भी यही है। भले ही आपके, आपके कॉन्शियसली आप ये सब चीज़ें नहीं आपको पता चल रही हैं या कॉन्शियसली आप लोग अवेयर नहीं हो रहे हैं इस चीज़ के बारे में, लेकिन अनकॉन्शियसली जो आपके ऊपर इन्फ्लुएंस हो रहा है ना, यहाँ पर यूनिकॉर्न आपको क्या कह रहे हैं, वो आपसे कनेक्ट होना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि आप थोड़ा वक्त निकालें अपने लिए, अपने लिए थोड़ा वक्त निकालें, थोड़ा एक क्वाइट टाइम अपने लिए निकालें, और जितना पॉसिबल हो सके, अगर आप ऐसे पॉसिबल हो सकता है तो नेचर से कनेक्ट हुए, नेचर में जाइए, थोड़ा अकेले में समय निकालें और उनसे कनेक्ट होने की कोशिश करें, क्योंकि यहाँ पर यूनिकॉर्न जो है वो आपसे कनेक्ट होना चाहते हैं, वो आपको टच करना चाहते हैं। आपके सेंसेस जो है ना वो बहुत, अम, जिसे कहते हैं कि, अ, स्ट्रॉन्ग हो रही हैं, और आपको बोला जा रहा है जब आप अपने साथ वो एक क्वाइट टाइम निकालेंगे, वो साइलेंस में जब आप बैठेंगे तो आप उन, उन, अ, वो जो मैसेजेस या फिर वो जो टच है उसे फील कर पाएंगे कि वो कितना लव आपको दे रहे हैं, कितना लव आपकी तरफ भेज रहे हैं, अ, कितना ग्रेस है उनके टच में। मतलब वो सब फील करना, उनसे दोबारा से वो कनेक्ट करना, और कितना वो आपकी जितनी भी ट्रॉमास हैं, जितना भी पास्ट है उसे हील करना चाहते हैं, वो आपको हीलिंग प्रदान करना चाहते हैं, आपकी सोल से वो कनेक्ट होना चाहते हैं। आपकी जो यूनिकॉर्न है, खासकर जिन लोगों को यहाँ पर टू टू, अ, डबल टू या ट्रिपल टू दिखाई दे रहा है, उनके लिए मैसेज हो सकता है।
लेकिन फॉर श्योर यहाँ पे यूनिकॉर्न जो है आपसे कनेक्ट होना चाहते हैं, आपकी डिवाइन टीम आपसे कनेक्ट होना चाहती है। जब भी आप अकेले में बैठें, अपने लिए समय निकालें, एक साइलेंस में जब आप बैठते हैं तो आपको बोला जा रहा है कि अपने सेंसेस पर फोकस करने के लिए आप कैसा फील कर रहे हो, आपके आ, होता है ना कि वाइब्रेशन सी होना अंदर से, और कभी गर्माहट सी फील होना, वार्म आ जाना अंदर से कि जैसे आसपास कोई है, और मतलब टिंगलिंग सी होना। तो आपको यही बोला जा रहा है कि उन फीलिंग से कनेक्ट होना, उन, उन अपने सेंसेस को ना और स्ट्रॉन्ग कीजिए, उनसे कनेक्ट होइए। स्ट्रॉन्ग करना क्या होता है, क्या क्या हम कुछ एक्स्ट्रा कर सकते हैं। जब तक आप उस पर फोकस नहीं करेंगे, जब तक आप उन्हें इग्नोर करेंगे, तब तक वो डेवलप ही नहीं होंगी। इंट्यूशन को डेवलप करना या सेंसेस को डेवलप करने का सिर्फ एक ही तरीका है कि आप उन पर ट्रस्ट करें, आप उन्हें इग्नोर नहीं करें। आपकी जो फर्स्ट वॉइस आती है, जो आपकी इनर वॉइस है, जो आपको वो बोल रही है, मैंने ऑलवेज बोला है कि ये चीज़ें बहुत सॉफ्ट होती हैं, बहुत स्ट्रांगली नहीं आती। अगर बहुत स्ट्रांगली आ रही है that means कि वो आपका माइंड चल रहा है, ठीक है, और वो बहुत सॉफ्ट होती है। अगर आपने उसे पिक कर लिया तो धीरे धीरे आप हैबिचुअल हो जाएंगे और आपकी इंट्यूशन भी स्ट्रांग होनी शुरू हो जाएगी। आपको स्ट्रांगली वो मैसेजेस रिसीव होने लग जाएंगे कि यस, मेरी इंट्यूशन मुझे ऐसा बता रही है, मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा, मुझे बहुत स्ट्रांग फीलिंग हो रही है ऐसी। तो फीलिंग हो रही है ना, तो वो फील करना, उस पर ट्रस्ट करना। अगर आप ट्रस्ट नहीं करोगे तो वो चीज़ ओपन नहीं होती है, आगे ग्रो नहीं करती है। तो ट्रस्ट करना और उस पर आगे बढ़ना, ये बहुत ज़रूरी है अपने सेंसेस को, अपनी इंट्यूशन को ग्रो करने के लिए, ठीक है। और अगर हम आपके इमीडिएट पास्ट की बात करें तो यहाँ पे साइलेंस की ऊर्जा है, तो डेफिनेटली आप में से कुछ लोगों ने रीसेंट पास्ट की अगर मैं बात करूँ, क्योंकि इमीडिएट अगर मैं प्रेजेंट सिचुएशन की बात कर रही हूँ तो आप में से कुछ लोग यहाँ पर डिस्कनेक्टेड फील कर रहे हो, उतनी ऊर्जा नहीं है या उतने अच्छे से आप स्पिरिचुअली अपने टास्क नहीं कर रहे हो या कनेक्टेड फील नहीं कर रहे हो, वो चीज़ें उतनी नहीं है। लेकिन रीसेंट पास्ट में श्योरली आप लोग बहुत कनेक्टेड थे, बहुत अच्छे से मेडिटेट कर रहे थे या अपने टास्क कर रहे थे, या जो भी रिचुअल्स आप लोग करते थे वो सब आप पूरे तरीके से कर रहे थे, अच्छे से अपना टाइम दे रहे थे कंटेम्पलेशन में, मेडिटेशन में, तो वो आपको कहीं ना कहीं एक पीसफुल में सिचुएशन में ले जा चुका है, ठीक है। जो रीसेंट पास्ट है वहाँ आपको बोला है कि आप अपनी इनर विजडम से भी कनेक्टेड थे। यहाँ पे रीसेंट पास्ट आपका यही बता रहा है, इमीडिएट पास्ट की अगर बात करूँ तो इसीलिए आपको यहाँ पर अभी करंटली जो है ये मैसेजेस दिए जा रहे हैं आपके SPIRIT GUIDES की तरफ से कि दोबारा से कनेक्शन बिल्ड करो, दोबारा से उस ऊर्जा में टैप इन करने की ज़रूरत है। क्योंकि अगर हम इमीडिएट फ्यूचर की बात करें तो यहाँ पर ब्लेसिंग्स आ रही हैं हमारे पास, वाओ, ब्लेसिंग्स का कार्ड है, give blessings. Wow, your guidance is to bless everyone you meet today. Blessings, si-, uh, blessings silent or loud. Allow a divine light to flow from you to others, whether friends, enemies or strangers. This touches with, uh, this touches them with love and help to open up their heart. Bless food, water, animals and trees, knowing that you are lightening up the world around you. Remember, all you give out return to you multiplied. तो डेफिनेटली ब्लेसिंग्स हैं, तो आपकी तरफ ब्लेसिंग्स आ रही है, लेकिन आपके लिए क्या मैसेज है कि जो भी है, चाहे आपके आसपास कोई भी हो, ठीक है, आपके फ्रेंड्स हों, आपसे आपके एनिमीज हों, कोई अज-, अ, अजनबी ही क्यों ना हो, उन्हें जो है ब्लेसिंग्स भेजिए। चाहे तो आप उन्हें बोल करके कि गॉड ब्लेस यू आप उन्हें बोल सकते हैं, और चाहे तो साइलेंटली आप उन्हें वो एक प्योर इंटेंशंस के साथ उन्हें ब्लेसिंग्स भेजिए, ठीक है, ताकि वो जो प्यार आप उनकी तरफ भेज रहे हो ना, वो उनके दिल को टच कर सके और उनके हार्ट को ओपन कर सके। आप जो भी खाना खा रहे हो या किसी को खिला रहे हो, पानी पी रहे हो, एनिमल्स को, ट्रीज़ को, सभी को ब्लेस कीजिए, आपको बोला जा रहा है, क्योंकि आपका यहाँ होना, आप आए ही यहाँ पर है जो आपके आसपास की दुनिया है ना, उसे और, अ, मतलब ऊर्जा की तरफ, लाइट की तरफ ले जाने के लिए, उसे ग्रो करने के लिए, स्पिरिचुअली ग्रोथ के लिए आप आए हैं सभी की मदद करने के लिए। तो आपको बोला जा रहा है ब्लेसिंग्स देना एक बहुत बड़ी, जिस तरीके से हम बोलते हैं ना कि ग्रैटिट्यूड पे करना, जो आपके पास है इस समय, जो भी चीज़ आपके पास है उसके लिए ग्रैटिट्यूड पे कीजिए, वो आपको और आगे लेकर जाएगा। जितना आप ग्रैटिट्यूड पे करेंगे उतने ही आप अपनी लाइफ में ब्लेसिंग्स को अट्रैक्ट करते हुए देखेंगे। तो इसी तरीके से यहाँ पर आपको ये बोला जा रहा है कि जितना आप सभी को ब्लेस्ड करेंगे, अपने मुंह से बोलेंगे, उतना ही आपकी तरफ रिटर्न होकर के आएगी चीज़ें, आप ब्लेसिंग्स आएंगी, मल्टीप्लाई होकर के आएंगी। तो अपनी जो पावर है, क्योंकि आपके अंदर वो पावर है कि आप अगर किसी को ब्लेसिंग्स दे रहे हैं तो वो डेफिनेटली किसी की लाइफ में वर्क करेंगे, अगर आप दिल से उसे ब्लेस कर रहे हैं तो। तो अपनी उस पावर को वर्ल्ड को जो है लाइट की तरफ लेकर जाने में मदद करें, उस पावर को यूज़ करें, ठीक है। वाओ, <laughs> बहुत ही ब्यूटीफुल मैसेजेस हैं यहाँ पर। ओके, डिस्टेंट फ्यूचर की बात करें यहाँ पर तो आपके लिए एनलाइटनमेंट है यहाँ पर। हम्म, being your guidance is to stop doing and striving, forget about tomorrow, just still your mind and be in the now. In this quiet time, contemplate the wonders of life and appreciate all that you have to do.
including the opportunity for life on earth. Your reward, sorry, your reward will be inner peace and a sense of divine connection. तो डेफिनेटली जिस बात की, जिस चीज़ की बात मैं पहले कर रही थी कि आप पहले भी साइलेंस में रहे हैं, आपने मेडिटेशन बहुत अच्छे से किया है, तो आपको यहाँ पर डिवाइन बोल रहे हैं कि आने वाला जो समय है, जो डिस्टेंट फ्यूचर है, आने वाले कुछ समय में आप इनलाइटमेंट की ओर बढ़ रहे हैं, वननेस की ओर बढ़ रहे हैं। चीज़ों में डिफरेंसेस नहीं करना, आप स्टिल जिसे कहते हैं कि कल के बारे में नहीं सोचना, कल के बारे में नहीं सोचना, अभी में रहना, वो एक उस प्रोसेस की तरफ आप आगे बढ़ रहे हो। बहुत ही आपका एटीट्यूड जो है बहुत पॉजिटिव रहने वाला है। आपके अराउंड जो भी चीज़ें हो रही हैं, लेकिन आप पॉजिटिव हैं और अपने काम करते जा रहे हैं और हाई फ्रिक्वेंसी के साथ आगे बढ़ते हुए जा रहे हैं। आपको बोला जा रहा है आने वाले समय में ना आप बहुत चीज़ों को समझ रहे हैं कि आपकी लाइफ में जो भी चीज़ें हुई हैं उनको लेकर के आप बहुत सोचेंगे, एक हायर पर्सपेक्टिव से चीज़ों को देखने वाले हैं। और जो भी आपने अपने इस धरती पर इस लाइफ टाइम में आप जो भी कर रहे हैं या कर चुके हैं, जो भी अपॉर्चुनिटीज़ आपके पास आई, जो जो कुछ आपने किया है, जितना भी किया है, उसको लेकर के अप्रिशिएट आप करते हुए दिख रहे हैं। और आपको बोला जा रहा है इसीलिए डिवाइन आपको बहुत सारा इनर पीस आपकी तरफ भेज रहे हैं। आप उस ऊर्जा को ना, जिसे हम कहते हैं टेन ऑफ कप्स की ऊर्जा होती है कि, अम, इमोशनली फुलफिलमेंट जिसे हम बोलते हैं, इमोशनली फुलफिल फील करना अपने आप को, वो उस चीज़ को आप फील करते हुए फ्यूचर में मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। और आपका जो डिवाइन कनेक्शन है ना वो बहुत स्ट्रॉन्ग होता हुआ दिखाई दे रहा है। यहाँ पर आपको बताया जा रहा है, आपके SPIRIT GUIDES आपको यही बोल रहे हैं कि इन गाइडेंस को आपको फॉलो करने की ज़रूरत है। ये आपके स्पिरिचुअल ग्रोथ के लिए बहुत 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 ज़रूरी है। ये बहुत माय डियर, ये बहुत ही ज़्यादा ना डीप मैसेजेस हैं, ये बहुत लोग इससे कनेक्ट नहीं हो पाएंगे, मतलब, uh, कुछ लोग ही होंगे जो इस ऊर्जा से कनेक्ट हो सकते हैं। हम्म, डिपेंड करता है कि आप अपनी जर्नी में किस लेवल पर हैं अभी, ठीक है। और अगर मैं लोगों की बात करूं कि आपको लोग किस तरीके से देखते हैं, तो यहाँ पे कंटेम्पलेशन का कार्ड आया है हमारे पास, ठीक है। तो लोग आपको ना इस तरीके से देखते हैं, जो आपके आसपास के लोग हैं, आपके आसपास की जो ऊर्जा है, कि आप जीवन में जो भी आप काम करते हैं ना, पहली बात तो आप बहुत वाइज हैं, बहुत ही डिवाइन से कनेक्टेड पर्सन हैं, आपको अपनी लाइफ में वो क्लैरिटी है और आपको लेकर के लोग बहुत इंस्पायर होते हैं कि आप अपनी लाइफ में किस तरीके से आगे बढ़ रहे हैं, जो जिस भी एज में है, चाहे आपकी कोई भी एज हो, कि आप अपनी इस एज में इतने ब्लेस्ड हैं और अपनी स्पिरिचुअल ग्रोथ कर रहे हैं, इतनी नॉलेज है आपको, इतनी विजडम है आपके अंदर, आप उससे कनेक्टेड हैं और आप डिवाइन से डायरेक्ट मैसेजेस रिसीव कर सकते हैं, गाइडेंस ले सकते हैं, इसलिए लोग आपके पास भी गाइडेंस मांगने आते हैं। अगर उन्हें कुछ दिक्कत होती है तो आपके आसपास के लोग जैसे कि ना आपकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं, वो चाहते हैं, उन्हें पता है कि अगर वो किसी मुसीबत में है या किसी प्रॉब्लम में है तो उन्हें आपसे ज़रूर कोई ना कोई मैसेज या गाइडेंस उन, उनको ज़रूर मिलेगा, वो एक हल ज़रूर मिलेगा, सॉल्यूशन ज़रूर मिलेगा। और आपसे बात करके ना उनकी वाइब्रेशंस बहुत हाई हो जाती हैं और वो अपने आप को बहुत ही ज़्यादा ब्लेस्ड फील करते हैं। वो आपको एक, मैं फिज़िकली उस तरीके की बात नहीं कर रही, लेकिन मेंटली जैसे एक प्रीस्ट और प्रीस्टेस होते हैं ना, उस तरीके का वो आपको समझते हैं कि आप में वो एक डीप नॉलेज है, वो एक कनेक्शन है आपका डिवाइन के साथ, तो इसलिए वो आपकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं। अगर किसी भी प्रॉब्लम में वो फंसे हुए हों तो आपसे एक बात करना ज़रूर वो चाहेंगे कि उन्हें पता है कि आपके थ्रू उन्हें वो गाइडेंस ज़रूर प्रोवाइड होगी। तो आपके आसपास के लोग आपको बहुत बुद्धिमान और एक अदर लेवल का पर्सन समझते हैं। ओके, अगर मैं आपके फियर की बात करूं और आपके होप्स की मैं बात करूं तो यहाँ पे एक्सीलेंस का कार्ड है। आप ना हर चीज़ में परफेक्शन तो चाहते हो, ये फॉर श्योर है। और यहाँ पर जो मैसेज हम पहले पढ़ लेते हैं, do your best. If you choose this card you may be presented with a challenge or responsibility. Accept it and do it gracious, uh, graciously to the very best of your ability. It doesn't matter whether you fail or succeed. Your guidance is to participate with all your heart and soul in whatever life presents to you. तो yes, excellence का जो मैसेज है, आपको चाहिए कि जो भी आप चीज़ें करें ना वो परफेक्ट हो। अगर आपको कहीं ऐसा रहता है कि ये चीज़ मैं बिल्कुल परफेक्टली नहीं कर पाऊँगा या नहीं कर पाऊँगी, तो आप उसमें पार्टिसिपेट ही नहीं करते हो। आप थोड़ा सा जिसे कहते हैं ना कि ईगो हर्ट हो जाना, कि ये चीज़ अगर मैंने उस लेवल पर नहीं करी, बाकी सब मेरे से अच्छा कर जाएंगे तो मेरा ईगो हर्ट हो जाएगा। तो आपको यहाँ पर डिवाइन बोल रहे हैं कि आपको अपनी लाइफ में जो भी चैलेंजेस हैं, जो भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, उसमें प्रेजेंट रहना है, उसमें पार्टिसिपेट करना है, ठीक है। तो अपनी एबिलिटी को समझिए, हर चीज़ को एक्सेप्ट करना सीखिए, अपना हंड्रेड परसेंट दीजिए, अपना बेस्ट दीजिए और आगे बढ़िए। आपको बस उसके आउटकम की चिंता नहीं करनी है कि अगर मैं इसमें पार्टिसिपेट करता हूँ क्या मैं इसमें सफल होऊँगा या मैं इसमें पिछड़ जाऊँगा या मैं फेल हो जाऊँगा। इन चीज़ों के बारे में नहीं सोचना है। जब आप सिर्फ और सिर्फ उस प्रेजेंट मोमेंट में रह करके उसे इंजॉय करते हुए उसमें पार्टिसिपेट करते हैं, अभी वो कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी हो सकती है, कोई चैलेंज हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, तो आपको बोला जा रहा है बस अपना हार्ट बीच में डाल दो, अपने दिल से उस काम को करो, उसमें पार्टिसिपेट करो और बाकी जो भी लाइफ आपको दे रही है उसे लेना सीखो खुशी के साथ, ठीक है। जैसा भी मिले बस दिल से पार्टिसिपेट करो, दिल से करो जो भी करो, फिर देखो वो जो आपको इनर पीस मिलती है तो अपने आप चीज़ें बेस्ट हो जाएंगी। क्योंकि जब हमारे अंदर हम किसी चीज़ को लेकर के चलते हैं ना कि अगर ये परफेक्ट नहीं हुआ तो, अगर ये बिल्कुल बेस्ट नहीं हुआ मेरा तो क्या होगा, तो ये चीज़ें आपको नहीं सोचनी है। जो भी काम आप कर रहे हैं, जिस भी एरिया के लिए आप देख रहे हैं, तो डिवाइन आपको यही बोल रहे हैं, आपके ANCESTORS, आपके SPIRIT GUIDES आपको यही बोल रहे हैं कि आपको दिल से पार्टिस-, पार्टिसिपेट करना है जब भी करना है, और अपना हंड्रेड परसेंट दीजिए, अपना बेस्ट दीजिए। उस समय आप आउटकम की चिंता मत करें। अगर आउटकम की चिंता करेंगे तो आप अपना बेस्ट नहीं दे पाएंगे, ठीक है, आप पूरे दिल से उसमें प्रेजेंट नहीं हो पाएंगे। तो वो ज़रूरत है आपको करने की। तो इस सिच-, इस, अ, फियर से बाहर निकलिए कि मैं फेल हो जाऊंगा इसमें, या चीज़ें सही नहीं होंगी, या मैं सफल होऊंगा या नहीं होऊंगा। इन चीज़ों को, इन आउटकम्स को छोड़ दो, आउटकम से डिटैच हो जाओ और अपना हंड्रेड परसेंट दो, दिल से दो, ठीक है। और अगर हम फाइनल मैसेज की बात करें आपके लिए, यहाँ पे बर्थ क्रिस्टल है। हम्म, कुछ लोगों का ना लिटरली यहाँ पर, अ, यहाँ पर एमेथिस्ट है, अगर आप देख पा रहे हो तो कुछ लोगों का एमेथिस्ट जो है बर्थ क्रिस्टल हो सकता है, जैसे कि, अ, ये वाला है, ठीक है, amethyst. Okay, roots. If you draw this card, you are guided to strengthen your connection with home, which may means meditation on your stellar organs. Alternatively, it may suggest that you explore your background and ancestral heritage. You may have, uh, sorry, you may even need to put down more roots to enhance your feelings of belongings, which you can do by meeting new people, deepening friendships, or developing interest locally. Hmm. तो आपको यहाँ पर आपके ANCESTORS, आपके GUIDES, आपके SPIRIT GUIDES आपको यही बोल रहे हैं कि आपको और ज़्यादा अपने रूट से कनेक्ट होने की ज़रूरत है। आप जितना डीप जाओगे उतना आप आगे ग्रो करोगे, जितना आप मेडिटेट करोगे, जितना आप डीपली कनेक्ट होगे, आपको यहाँ पर बोला जा रहा है ज़रूर से, मतलब आपको ना थोड़ा आपका एंसेस्ट्रल आपका कैसा रहा है, आपको अपने आपके दादा जो हैं, आपके परदादा जी जो थे, परदादी, मतलब जो आपके एंसेस्ट्रल रहा है पैटर्न, पैटर्न की बात नहीं करूँगी, बैकग्राउंड से कनेक्ट होने की ज़रूरत है, आपको बोला जा रहा है। तो कुछ लोगों के लिए ना ये एक प्रैक्टिस रहने वाली है कि जो आपके एंसेस्ट्रल जगह है आपकी, ठीक है, जहाँ आप पैदा हुए, जो आपके पूर्वजों का घर रहा है, वहाँ जाकर के अगर आप मेडिटेट करेंगे, ये प्रैक्टिस उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाली है। आपको बोला जा रहा है अपने रूट्स से कनेक्ट हुए, आपको बहुत मैसेजेस मिलेंगे, आप उनसे कनेक्ट होंगे, आप आगे बहुत जल्दी ग्रो होंगे, आपको वो जो गाइडेंस मिलेगी ना, और वो जो आप अपने आप को एक अंदर से उनके साथ कनेक्टेड फील करेंगे, और आपको वो जो इनर पीस आएगा, वो जो कंफर्ट आपको मिलेगा ना उनके साथ कनेक्ट होने में, वो बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है। और कुछ लोगों को यहाँ पे बोला जा रहा है आपका जो बर्थ स्टोन है उसके साथ काम कीजिए। उसके साथ काम करने के लिए आपको बोला जा रहा है कि अपने बर्थ क्रिस्टल के साथ आपको काम करने की ज़रूरत है। सॉरी मैंने स्टोन बोला, बर्थ क्रिस्टल, ठीक है, यस। तो वही आपको एक सॉलिड फाउंडेशन देगा, वही आपके रूट्स को और गहरा करेगा, आपको जोड़ेगा आपके ANCESTORS से, आपके SPIRIT GUIDES से। तभी आप आगे, जिसे कहते हैं ना कि वो एक कनेक्टेड उनसे फील कर पाओगे। वाओ, चलिए और मैसेजेस देख लेते हैं आ, आपके लिए, और कुछ कहना चाहते हैं आपके ANCESTORS। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। टैरो से देख लेते हैं आपके लिए। ओके <laughs> ओके फ्रेंड्स, यहाँ पर मुझे एक मैसेज देना है कि आ, कोई एक पर्सन ने मुझे बोला, यहाँ पर बहुत बार बोला है कि मैं अपने कैमरा को जो है ना यहाँ पर सेट करूँ। तो पहले तो मैं ये बताना चाहूँगी कि मैं फ़ोन के, फ़ोन से ही रिकॉर्डिंग करती हूँ और सारा काम मैं फ़ोन से ही करती हूँ, तो मेरे लिए पॉसिबल नहीं है इधर सामने की तरफ सेटिंग करना, क्योंकि अगर अ, कुछ ब्लर वगैरह होता है तो मुझे पता नहीं चलेगा, क्योंकि साथ-साथ मुझे अभी स्क्रीन में देखना पड़ता है। ठीक है, अगर चीज़ क्लियर नहीं होती है तो मैं उसे करेक्ट कर सकती हूँ, जैसे कि अभी आपने देखा। लेकिन अगर मैं कहीं ऊंचाई पर अगर अपने फ़ोन को सेट कर दूँगी तो वो मेरे लिए डिफ़िकल्ट रहेगा, मुझे समझ में नहीं आएगा, तो मैं उसे क्लियर भी नहीं कर पाऊँगी। तो मेरे लिए पॉसिबल नहीं है, तो प्लीज़ थोड़ा एडजस्ट करें।
ओम नमः शिवाय। Please messages दीजिए अपने बच्चों को, आप क्या मैसेज देना चाहते हैं, क्या कहना चाहते हैं उन्हें, क्या गाइडेंस है उनके लिए, क्या गाइडेंस है उनके लिए। Nine of air, negativity, worry and sleeplessness. Okay, nine of swords की ऊर्जा है। हम्म, नाइन ऑफ फायर, हम्म, राइट, ये आया है खुद से। फोर ऑफ एयर, डेफिनेटली देखिए मैंने आपको यही बात बोली है ना कि आप लोग जो है ना अभी मेडिटेशन <laughs> नहीं कर पा रहे हैं पूरी तरीके से। ये भी कार्ड जो है ना अभी बिल्कुल रिवर्स में आया है। अगर कर भी रहे हैं तो अपने आप को उतना कनेक्टेड फील नहीं कर रहे हैं आप, मतलब उस डीप, अ, उसमें नहीं जा रहे हैं आप, डीप बहुत नहीं जा रहे हैं मेडिटेशन में। तो आपको यहाँ पर बोला जा रहा है कि किसी ना किसी तरह की वरी है आपको, कोई ना कोई चिंता आपको सता रही है, या तो चिंता है आपकी लाइफ में जिस वजह से कि आप पूरी तरीके से सो नहीं पा रहे हो, या फिर आप अपने आपके अराउंड है ना नेगेटिविटी बहुत है। तो अपने आप को पहले इस सिचुएशन से हील कीजिए, प्रोटेक्ट कीजिए अपने आप को, अपनी एनर्जीज़ को। जो अनहेल्दी पीपल्स हैं, जो आपको ग-, रॉन्ग वाइब्रेशन, नेगेटिव वाइब्रेशंस भेज रहे हैं, उनको लेकर के अपनी प्रोटेक्शन कीजिए। मैंने लास्ट रीडिंग में भी आपको ये मैसेज दिया था कि आप में से कुछ लोगों को जिनका काम बहुत अच्छा चल रहा है और चल रहा था और एकदम से नीचे हो गया, और हो सकता है आप में से बहुत लोगों की कि नेगेटिविटी नज़र लगी है, इविल आई की यहाँ पर, अ, मैसेज मुझे मिल रहा है, जिस वजह से आप वरी हो सकते हैं, बहुत ज़्यादा सोच विचार में हैं, तो उन लोगों से प्रोटेक्शन की बहुत ज़रूरत है। तो जिस तरीके से मैंने यहाँ पर इविल आई लगा रख रखा, रखा हुआ है अपने डेस्क पर, आप लोग अपने डेस्क पर रख सकते हैं जहाँ पर भी आप काम करते हैं, और आप खुद भी वियर कर सकते हैं। आपको बोला जा रहा है खुद भी वियर कीजिए, as a locket, as a bracelet आपको वियर करने की ज़रूरत है, ठीक है, तो ही वो प्रोटेक्शन आपको मिल पाएगी और तभी आप इस सिचुएशन से निकल पाएंगे। और आपको बोला जा रहा है मेडिटेशन पर फोकस कीजिए, कंटेम्पलेट कीजिए, हीलिंग कीजिए अपने हार्ट चक्रा की, अपने आप को ना आगे बढ़ाइए, पीस में जाने की ज़रूरत है आपको, थोड़ा इस सिचुएशन से बाहर निकलने की आपको ज़रूरत है, तभी आप अपनी फायरी ऊर्जा में आ पाएंगे, आपको बोला जा रहा है। तभी आप अपनी जो मेन जो आपकी ऊर्जा है ना उससे कनेक्ट हो पाएंगे। यहाँ पर भी देख रहे हैं वो ट्री है, तो कुछ लोगों के लिए डेफिनेटली ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग मैसेज है कि आपको अपने, अ, रूट्स से कनेक्ट होना है, और रूट्स में ही कुछ लोगों के ना, अ, इश्यूज लग रहे हैं मुझे।
कोई एंसेस्ट्रल कोई पैटर्न चला आ रहा है उसे हील करने की ज़रूरत है, कोई पास्ट से कोई फियर चला आ रहा है, या आपके माइंड में आपके थॉट्स में कुछ ऐसा पहले से डाल दिया गया है जो अभी तक आपके अंदर एक एज अ फियर या एक वो ब्लॉकेज बना हुआ है, तो उसे हील करने की ज़रूरत है, क्योंकि आपके लिए यहाँ पे ग्रोथ के रास्ते बहुत खुल, खुल रहे हैं, आपको बोला जा रहा है। तो अपने अंदर के उस फायर से कनेक्ट होने के लिए आपको ये हीलिंग की बहुत ज़रूरत है, मेडिटेशन की बहुत ज़रूरत है। यस डेफिनेटली। और कुछ लोगों के लिए यहाँ पर बोला जा रहा है कि धूप, धूप लेना, ठीक है, धूप की जो रोशनी, वो जो सेक होता है वो आपको बहुत ऊर्जा देगा, ठीक है। और नंगे पांव अगर आप ग्रास पर चलते हैं, उसको फील करते हैं, क्योंकि यहाँ पर भी ग्रीनरी है, यहाँ पर भी ग्रीनरी है, यहाँ पर भी ट्री है, यहाँ पर भी बहुत सारी ग्रीनरी है, तो नेचर से कनेक्ट होना आपके लिए बहुत ज़रूरी है, आपको बोला जा रहा है। तभी आप अपने, जिसे कहते हैं ना कि ट्रू स्पिरिट में टैप इन कर पाओगे, जिसे कहते हैं कि अपनी सोल एसेंस के साथ रिकनेक्ट होना, तभी आप हो पाएंगे। जो जो स्पिरिट, जो जोश जिसे कहते हैं, जो आप खो चुके हो या चीज़ें दोबारा से वैसी अगर आपको करनी है तो उसके लिए आपको ये करना पड़ेगा। आपको बोला जा रहा है नेचर से कनेक्ट होना बहुत ज़रूरी है आपके लिए। और देख लेते हैं आपके ANCESTORS आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं। Thank you, thank you ancestors, thank you spirit guide, thank you so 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 much. Receiving from angels, shimmering wings of angels embrace me with love. Beautiful. पहले messages ले लेते हैं। Renewing your life, radiant vitality is filling my life. ये देखिए, ये देख रहे हैं clutter. <laughs> Okay, last one please. Thank you, thank you ancestors, thank you so much. हमारे लिए क्या मैसेज है वो? Hmm, embarking on an adventure, a savor the wonder of the world. Wow. Right. Following your bliss. Very nice, very nice, very nice. My dear, यहाँ पर आपके ANCESTORS, आपके SPIRIT GUIDES आपको बोल रहे हैं कि एंजल्स, आपके SPIRIT GUIDES, आपके ANCESTORS आपको ढेर सारा प्यार करते हैं, वो आपके साथ हैं ऑलवेज और आपको ब्लेसिंग्स दे रहे हैं, आपको प्रोटेक्ट कर रहे हैं, आपको बोला जा रहा है यहाँ पर। और जिन लोगों को यहाँ पर डाउट है ना, आपको बताया जा रहा है कि बिलीव कीजिए, एंजल्स सच होते हैं, आप उन पर एक बार ट्रस्ट करके ज़रूर देखिए। उनकी ना वो आपके आसपास हैं, वो आपसे कनेक्टेड हैं, आपको देख रहे हैं, ये आपको कैसे फील होगा? कभी एकदम से आपको लगे कि आपको फेदर दिख रहा है, कोई ठंडी सी हवा आ जानी, आ जाना, हवा का झोंका आ जाना, मतलब इस तरीके से वो आपके सामने, आपके आसपास अपने आप की प्रेजेंस को दिखाते हैं। तो उस प्रेजेंस को आपको फील करना है, उस प्यार को आपको फील करना है, अप्रिशिएट करना है। आपको बोला जा रहा है वो आपको हील करना चाहते हैं, वो आपके आसपास हैं, आपको बोला जा रहा है आपको ढेर सारी प्रोटेक्शन दे रहे हैं और आपको बोला जा रहा है कि उन्हें परमिशन दीजिए, उनको बोलिए कि वो आपको हील करें, आपको गाइडेंस दे, क्योंकि वो दे रहे हैं। और जब आपको ये चीज़ें दिखाई देना, फेदर्स दिखाई दे, सिंक्रोनिसिटीज़ दिखाई दे रही हैं, ऐसी चीज़ें आपको फील हो रही हैं, तो आपको ये समझ जाना चाहिए कि आप बिल्कुल राइट पाथ पर हैं, आप बिल्कुल सही डायरेक्शन में आगे बढ़ रहे हो। और यही आपके ANCESTORS, आपके SPIRIT GUIDES आपको ये बोल रहे हैं कि यहाँ पर ना ज़रूरत है कुछ इंटरनल और कुछ आउटर क्लटर करने की अपनी लाइफ से। जितना भी ओल्ड चीज़ें थी, जो चीज़ें आपको सर्व नहीं करती, जो सिचुएशन, जो लोग आपको सर्व नहीं करते, जो हैबिट्स आपको सर्व नहीं करती हैं, उन्हें क्लटर कीजिए, अपनी लाइफ से निकाल फेंकिए। क्योंकि यहाँ पर जो है एम्बार्किंग ऑन एन एडवेंचर, तो यहाँ पर आपको बोला जा रहा है कि एक नई जर्नी आपकी स्टार्ट होने जा रही है। और आपको बोला जा रहा है ये जो भी ओल्ड पैटर्न था ना, ये इसे रिलीज़ करने की ज़रूरत है, इसे इसे निकाल फेंकिए अपने अंदर से। और अपने अंदर की जो जिसे कहते हैं ना, अपने आप को लिमिट मत कीजिए। ये वक्त है कुछ अलग करने का, ये वक्त है कुछ आउट ऑफ द बॉक्स करने का, कुछ रिस्क लेने का, कुछ एडवेंचर करने का। तो उसके लिए आपको तैयार होना है। लेकिन जब तक आप ओल्ड पैटर्न्स को फॉलो करते रहेंगे, उन चीज़ों को रिलीज़ नहीं करेंगे, तब तक आप आगे कैसे बढ़ेंगे? तो आपके ANCESTORS, आपके SPIRIT GUIDES चाहते हैं कि आप उसे रिलीज़ करें और आगे बढ़ें एक न्यू लाइफ की तरफ, क्योंकि नई नई अपॉर्चुनिटीज़ आपकी तरफ यहाँ पर आ रही हैं। और यहाँ पर बोला जा रहा है following your bliss, my soul sings with joy. तो आपको बोला जा रहा है जो चीज़ें आपको आपके हार्ट को आपको खुशी देती हैं, आपके दिल को खुशी देती है, आपकी आत्मा को खुशी देती हैं, वो सब कीजिए। चाहे वो गाना गाना हो, चाहे वो नेचर के साथ टाइम स्पेंड करना हो, चाहे वो पेंटिंग करना हो, चाहे वो अपनों के साथ, अपने लव्ड वंस जो आपके हैं उनके साथ आपको बातें करना हो, कुछ भी, कुछ भी जो चीज़ें आपको खुशी देती हैं और जो आपकी वाइब्रेशंस को हाई करती हैं, जिनसे आप बहुत लाइट फील करते हैं, चाहे वो आपके बचपन के दोस्त हों, उनके साथ टाइम स्पेंड करना, थोड़ा या फिर नेचर में बैठ करके एक कप का एक कप चाय का सिप पीना, वो आपको अगर रिफ़्रेश कर देता है, वो आपको खुशी देता है तो वो कीजिए। किसी की मदद करना अगर आपको खुशी देती है तो वो कीजिए। मतलब जो आपका मन करे वो कीजिए। एक दोबारा से जैसे होता है ना कि जब हम छोटे बच्चे थे, हमें जो अच्छा लगता था, जो हमारा मन करता था हम वो करते थे ना, तो आपको दोबारा से उस ऊर्जा से कनेक्ट होने के लिए बोला जा रहा है कि अपने आप को हर्ट नहीं कीजिए, अपने आप को ब्लॉक मत कीजिए, अपने आप को खोलिए, क्योंकि यहाँ पर भी एक न्यू जर्नी स्टार्ट होना चाहती है। तो जब तक आप अपने आप को लिमिट करोगे तब तक आप आगे कैसे बढ़ोगे, क्योंकि यहाँ पर आपको आगे बढ़ना है, कुछ अलग करके दिखाना है और उसके लिए इस ऊर्जा में टैप इन करना आपके लिए बहुत बहुत ज़रूरी है। चलिए लास्ट आपके लिए, आपके लिए देख लेते हैं इस डेक से क्या मैसेजेस हैं। Thank you, thank you ancestors. और क्या मैसेज देना चाहते हैं आप अपने बच्चों को, प्लीज़ मैसेज दीजिए। <laughs> कि लेकिन मैं इतने सारे हम्म लेने पड़ेंगे क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट मैसेज है ये आपके लिए एकदम से। और आपके जो ANCESTORS, आपके SPIRIT GUIDES हैं ना, वो बहुत इम्पेशेंट है इस चीज़ के लिए, वो जल्दी जल्दी आपको मैसेज देना चाहते हैं, आपको बताना चाहते हैं। और यहाँ पर है freedom. Okay, hmm, follow your heart and nurture your soul with love and freedom to grow. तो डेफिनेटली ये जो मैसेज आपको यहाँ पर मिला है कि अपने हार्ट को फॉलो कीजिए, जो आपको खुशी दे, जो आपकी सोल को नर्चर करे, जो आपको प्यार से भर दे, ठीक है, उसके साथ आपको कनेक्ट होने की ज़रूरत है, क्योंकि आपको आगे बढ़ना है, आगे ग्रो करना है। फ्रीडम, आपकी सोल क्या मांगती है? आपकी सोल बंदिश नहीं मांगती, अपने आप को लिमिट करना नहीं मांगती, वो खुलना चाहती है, वो उड़ना चाहती है, तो उसे उड़ने दें। तो इसीलिए आपको बोला जा रहा है अपने हार्ट को फॉलो करो, ठीक है। Patience, be patient and allow destiny to unfold at its own pace. तो डेफिनेटली आपको बोला जा रहा है पेशेंस रखो, आपके जो ANCESTORS हैं, SPIRIT GUIDES आपको बोल रहे हैं पेशेंस रखो, धीरे धीरे चीज़ें अनफोल्ड होंगी अपने तरीके से, तो फ्रस्ट्रेट नहीं होना है आपको, ठीक है। इस वक्त भी जो भी सिचुएशन है, चाहे आप पहले की तरह काम नहीं कर पा रहे हैं, उस एनर्जी में टैप इन नहीं कर पा रहे हैं, धीरे धीरे सब चीज़ें होंगी, बस अपना हंड्रेड परसेंट देना है। बोला है ना कि ये मत सोचो क्या मैसेज आपको यहाँ पर मिला है, ये नहीं सोचना है कि मैं फेल हो रहा हूँ या मैं पास होऊँगा कि नहीं होऊँगा इस, इस सिचुएशन में, सफल होऊँगा कि नहीं होऊँगा, जो मैंने सोचा है वो चीज़ उस तक पहुँचूँगा कि नहीं पहुँचूँगा, नहीं। प्रेजेंट मोमेंट में रहना है, अपने दिल से पार्टिसिपेट करना है और आगे बढ़ना है, बस आउटकम से डिटैच हो जाऊँ, ठीक है, किसी चीज़ पर अटकना नहीं है आपको।
और यहाँ पर है गाया, मदर अर्थ गाया। सी, मैं आपको यही बोल रही हूँ ना, नेचर कॉलिंग है यहाँ पर आपके लिए। Connect to the pulse of mother earth, she will guide you through this time of change. तो ये एक चेंज का समय है आपकी लाइफ में, बहुत ही बेहतरीन एक चेंज आ रहा है, एक शिफ्ट से आप गुजर रहे हैं। ओल्ड पैटर्न्स को रिलीज़ करना और न्यू जर्नी स्टार्ट करना, स्पिरिचुअल ग्रोथ आपकी यहाँ पर हो रही है। आपको बोला जा रहा है कि मदर अर्थ से कनेक्ट होइए, गाया से कनेक्ट होइए, नेचर से कनेक्ट होइए, वो आपको डेफिनेटली इस मोमेंट पर गाइड करेंगी क्योंकि वो माँ हैं। जब हम कहीं किसी सिचुएशन में स्टक होते हैं तो अप-, हम अपनी मदर से ही गाइडेंस लेते हैं ना कि मम्मा अब हम क्या करें, मुझे आप गाइड कीजिए। तो मदर अर्थ गाया हमारी मदर ही हैं, तो उनसे कनेक्ट होइए, आपको वो मैसेजेस डेफिनेटली मिलेंगे क्योंकि आपकी बॉडी जो है वो मैसेजेस रिसीव कर रही हैं, आपके अंदर वो एबिलिटी है। तो ज़रूरत है तो उनसे कनेक्ट होने की। आपके ANCESTORS, आपके SPIRIT GUIDES ये चाहते हैं। बहुत ही खूबसूरत और डीप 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 मैसेजेस हैं ये। होप आपको इससे गाइडेंस मिली हो फ्रेंड्स। मिली है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके प्लीज़ मुझे बताइए। आपके कमेंट्स जो है मुझे और ऐसे नई वीडियोस बनाने के लिए, अ, <laughs> पुश करते हैं आगे, ठीक है। अ, तो yes, thank you so much for watching my video. God bless you all, bye bye.